आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं एक बहुत unique flowering plant के बारे में जानकारी लेके आई, जो बहुत ही प्यारे और ख़ूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है। आशा करते सभी के गार्डन में ये फ्लावरिंग प्लांट होने चाहिए कि इतने प्यारे लगते हैं, खूबसूरत लगते हैं। तो इसके बारे में हम परमानेंट flowering plant है और बहुत ही खूबसूरत फूल लगते हैं इसके। तो देख रहे हैं ना, बिल्कुल लालटेन की तरह फूल खिले हुए हैं। कलर मैंने दो कलर मैंने को नर्सरी में मिले थे, थोड़े से महंगे मिले हैं, थोड़े से नहीं समझ लीजिए ज़्यादा महंगे मिले हैं कि यूनिक कोई फ्लावर होता है तो नर्सरी वाले मन चाहे पैसे मांगते हैं। तो मुझे तो बहुत ही खूबसूरत लगे और देखो ढेरों कलियाँ भी हैं। इसके बारे में पूरी जानकारी मैंने इस वीडियो में देने की कोशिश करूँगी, कैसे कटिंग लगाएँ, कैसा फर्टिलाइज़र, कैसी मिट्टी और कितना बड़ा पॉट होना चाहिए। तो देखिए परमानेंट flowering plant है, hibiscus की वैरायटी का है। इसको लालटेन hibiscus भी कहते हैं, चाइनीज़ hibiscus भी, चाइनीज़ लालटेन hibiscus भी कहते हैं। तो hibiscus की वैरायटी बहुत सारी होती है और ये भी बहुत unique flowering plant है और इसको ग्राउंड में भी आप लगा सकते हैं, टेरेस पे भी लगा सकते हैं, पॉट में भी लगा सकते हैं और बहुत ही अच्छे से सर्वाइव कर। देखिए मैंने दो पॉटों में लेके आए हैं, पॉली बैग में मिल जाते हैं तो वो भी अच्छा है, कटिंग के थ्रू भी ईजिली सर्वाइव हो जाता है। और हमें कैसी इनकी मिट्टी और निकालने का तरीका भी मैं आपको बताती रहूँगी हमेशा कि बहुत से लोगों का कहना है कि पॉट हम जब लेके आते हैं, रिपोर्ट करते हैं तो बहुत ही दिक्कत होती है। तो हम मिट्टी के बारे में बात कर लेते, देख रहे हैं क्वांटिटी मैंने खाद की अच्छी मिलाई है, जैसे मैंने थर्टी परसेंट गार्डन गार्डन की मिट्टी ले ली है और थर्टी परसेंट मैंने इसमें खाद भी ऐड कर ली है, जैसे काऊ डंक हो गई, थर्टी परसेंट गार्डन की मिट्टी और खाद और ट्वेंटी परसेंट मैंने इसमें जो लीव्स की पत्तियाँ होती हैं, हमारे घर की जो सूखी गार्डन की पत्तियाँ होती हैं उनको मैं ऐड कर लेती हूँ। और फाइव परसेंट मैंने इसमें नीम खली और फाइव परसेंट मैंने इसमें राख, ये मिला के तैयार रखती हूँ विंटर की मिट्टी। और मैंने दस दस इंच के पॉट में शिफ्ट करूँगी, मिट्टी वाले पॉट में, कि परमानेंट flowering plant कोशिश कीजिए करिए जब आप मिट्टी वाले पॉट में रखिए कि मिट्टी गर्मियों में ठंडाती है, पॉट भी अच्छे से सर्वाइव करा जाती है, प्लांट हमारा जल्दी ख़राब नहीं होता है। तो ये ज़रूर ख्याल रखिए। मैंने दोनों गमलों के ठीकरी रख दे रही हूँ, पत्थर टूटे हुए पत्थर हों या आपके पास टूटे हुए गमले हों, वो सब ऐड आप कर सकते हैं इसमें। तो मैं थोड़ा थोड़ा सा मिट्टी इनको कवर कर दे रही हूँ, मिट्टी थोड़ा सा कवर नीचे डाल दे रही हूँ। फिर मैं इनको पॉट वाले जो हमने जो उनमें से गमले में से निकालने हैं उनको वैसे ही रखूँगी आपको। तो मैंने थोड़ा थोड़ा देखिए सब में से थोड़ी नीचे नीचे दबा ली। अब मैंने क्या किया था, मैंने दोनों तरफ गमले में जब भी आप चेंज करें तो एक दो दिन पानी ना डालें प्लांट में, और फिर उसके बाद गमलों को चारों तरफ से अच्छे से ठोक दें और फिर धीरे से प्लांट उल्टा करिए। मैं इसको पूरा रिप्ले करके इसका पूरा वीडियो आपको कोशिश करूँगी दाने की, इससे प्लांट हमारा ख़राब नहीं होता है। अच्छे से जब निकल जाता है तो रूट्स बिल्कुल परेशान नहीं होते हैं, न शौक इनको ज़्यादा लगता है कि जैसे कि हम दूसरा मिट्टी इसमें सर्वाइव कराने के लिए छोड़ देते हैं। तो देख रहे हैं मैंने दोनों प्लांट निकाल लिए हैं, दोनों प्लांटों में मिट्टी भरने वाली हूँ तो ईज़िली भर जाएगी।
तो इससे ये फ़ायदा होता है। और मैं चलते चलते मैं चलिए मिट्टी भी भरती जा रही हूँ, आपको बताती भी जा रही हूँ। देखिए जब भी प्लांट ये लगाएं आप, रिपोर्ट करते हैं तो कम से कम दो दिन दो दिन इन्हें ऐसी जगह रखिए जहाँ धूप इनको ज़्यादा ना लगे। कि कभी भी प्लांट जब हम रिपोर्ट करते हैं तो एकदम तेज़ धूप नहीं होनी चाहिए, जिससे प्लांट एकदम शौक में आता है। उसको सेट होने में देखिए कोई भी जगह नई जगह जाता है उसको सेट होने में थोड़ा सा वक्त लगता है, तो थोड़ा इसको शौक के लिए धूप भी ज़रूरी नहीं है अभी कि धूप में मत रखिएगा। मैं तीन दिन इसको छाया में रखूँगी, फिर उसके बाद धीरे धीरे ओपन सन में रखूँगी कि ये ऐसा प्लांट है, इसको ज़्यादा तेज़ धूप की ज़रूरत नहीं होती है। तो विंटर की तो हम सारी धूप इसको अच्छे से दिला सकते हैं, और जो समर जैसे आ जाए तो आप इसको आधी दिन की धूप और आधी दिन इसको छाया में ऐसी जगह रखिए जब हम रिपोर्ट करते हैं पॉट में। अगर ग्राउंड में आपके यहाँ लगा है तो कोई बात नहीं, ग्राउंड में आप फुल सनलाइट में रख सकते हैं और बहुत अच्छे से सर्वाइव करेंगे। ग्राउंड से, ज़मीन से ठंडक इनको मिलती रहती है। अब ये बात कर लेते हैं पानी की। देखिए पानी हम इस प्लांट को ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, जब भी मिट्टी ड्राई हो तब इसको पानी दीजिएगा। मिट्टी ड्राई नहीं है, जैसे दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, अगर ड्राई नहीं हो रही है तो समझ लीजिए पानी नहीं देना है। मिट्टी हल्की सी ड्राई हो जाए, जैसे ड्राई मॉइस्चर ज़रा ना रहे, तब आप इसको पानी दीजिएगा, अच्छे से सर्वाइव करेगी। मैंने काऊ डंग अच्छी क्वांटिटी में पहले से मिला दिया है। अब हम इसको कम से कम एक महीने के बाद, मैंने छोड़ रखा है, दो इंच मैंने गमले में जगह छोड़ रखी है, तो एक महीने के बाद बोन मिल एक मुट्ठी और एक मुट्ठी हम खाद दोनों को ऐड करके दोनों में डाल देंगे, तो जिससे ये बहुत अच्छी ग्रोथ पाएगा, बहुत ही खूबसूरत इसमें फ्लावरिंग आने वाली है और बहुत बुशी हो जाएगा। तो ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग के लिए, घना करने के लिए ये मेथड मैं बता रही हूँ। हाँ, एक बात और बता रही हूँ, जब भी आप प्लांट को घना करना है तो आपको क्या करना है, तो देख रहे हैं ना स्टिक है ये इतनी लंबी देख रहे हैं ना आप, ये नीचे का एरिया तो चल रहा है, घना आ जाएगा तो मैं इसको बुशी करने के लिए नीचे का एरिया हटा दूँगी और ऊपर की टिप भी हटा दूँगी। ऊपर की टिप हटाने से ये होता है तो उसको हम कटिंग लगा लेंगे। जैसे ये आप देख रहे हैं ऊपर पतली पतली एरिया, ये देखिए लाइटिंग की तरह लगा, इसको हम ये देख रहे हैं ना, यहाँ से कटिंग कर दूंगी। यहाँ से कटिंग करने के बाद जो ऊपर का एरिया है मैं इसको कटिंग के थ्रू लगा दूंगी और नीचे के एरिया में बहुत अच्छे से बुशी प्लांट होगा। ये हमें गमले में बुशी प्लांट चाहिए होता है, तो इसको इस तरह से हम कवर कर लेंगे तो मेरा प्लांट एकदम बुशी और बहुत, ये देखिए ब्रांचेस अलग अलग हुई ना, ऊपर का एरिया टिप हटी हुई थी और इस तरह से ये भी हो जाएगा, तो घना होगा और बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग देने वाला है। अब हम बात कर लेते हैं अच्छा सा करने के लिए लिक्विड फर्टिलाइज़र की। तो नीम खली मस्टर्ड क्ली का लिक्विड फर्टिलाइज़र हमारे प्लांटों के लिए बेस्ट होता है। कोई भी फ्लावर प्लांट है उसको अगर घना करना है, उसकी ग्रोथ अच्छी बनानी है तो लिक्विड फर्टिलाइज़र ईजिली बन जाता है। जैसे नीम खली मस्टर्ड क्ली की टी बनती है जो पेड़ों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, अच्छी फ्लावरिंग के लिए, अच्छी ग्रोथ के लिए, तो वो आप ऐड कर लीजिएगा। इसको पंद्रह दिन में एक बार देते रहिए, जिससे बेहतरीन फ्लावरिंग। हाँ, एक बात और बता देती हूँ, इसके फूल कम से कम तीन चार दिन रुकते हैं।
और वैसे नॉर्मली hibiscus के एक ही दिन रुकता है और ये फूल काफ़ी दिन रुकते हैं। मैं जैसे नर्सरी से लाई थी तब भी काफ़ी दिन देख रही हूँ और बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। चलिए इसके अकॉर्डिंग और भी कोई हमसे आप जानकारी चाहते हैं तो हमारी वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना जरूर याद रखिएगा, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।